ये तस्वीरें उतर प्रदेश के एटा जिले की जहां की अदालत में तारीख पर आये पती को पत्मी ने चप्पलों से पीटा वज़ सिर्फ इतनी सी थी कि पत्मी समझोते का दवाब बना रही थी पती ने सब कुछ अदालत पर छोड़ने के लिए कहा तो इसी बात पर उसे गुस्सा आ गया इसके बात क्या था पत्मी ने सभी के सामने चप्पल उतारी और पती पर वरसाना शुरू कर दिया दीवानी नायली की तीसरी मंजल पर मंगलवार को उस समय अफरा तफरी मच गई जब तारी करने आये पती को पत्मी ने चप्पलों से पीटना अधिवक्ताओं ने बीच बचाओ कर आया मामले का वीडियो वाइरल हो गया बताया गया कि दिल्ली के भजन पुरा के रहने वाले गौरप उर्फ गौरी शंकर और उनकी पत्मी नीरच के मधिया विवाद न्यायाले सिविल जज जूनियर डिवीजन जलेसर में चल रहा है मंगलवार को जब गौरप तारीक पर अदालत आया तो नीरच ने उस पर समझोती का दवाब बनाया जिसे मामला विचारदीन पुनी के कारण गौरप ने अदालत के निर्णे की बात कही तो नीरच और उसके पिता भीकम सिंग गुस्सा हो गए और नीरच चपलों से अपने पती को पीटने लगे इसका विडियो सोशल मीडिया पर भी लगातार वाइरल हो रहा है गौरप के अधिवक्ता योगेश वगेल ने बताया कि इस मामले की कोतवाली नगर में NCR दर्स कराए गई है वहीं अधिवक्ताओं ने इस घटना पर नाराज की जिता है अधिला क्षा है बाषी, दोगे ता ही बाषी जयाओ को दोगे प्रेखेज खागे जी मता हाई जी मता हैजी बाषी, जी मता है जी मता हाई भाषी, मता हुपाइ